Hello everyone, I am your teacher for this question. Let me explain this question to you now. A certain sum of money amounts to rupees 4500 in first year, to rupees 5175 in second year and to rupees 6210 in third year. Find the rate of interest for the second year. यहाँ पे देखिए आपको कहा गया है जो सर्टेन अमाउंट ऑफ मनी है फर्स्ट ईयर के लिए आपका फोर फाइव डबल जीरो है, सेकंड में आपका five one seven five rupees है एंड थर्ड ईयर में आपका वो आपका सिक्स टू वन ज़ीरो रुपीज़ है। और आपको यहाँ पे फाइंड करना है rate of interest for second year. अब देखिए यहाँ पे आपको क्या गिवन है, यहाँ पे आपका हो जाएगा the principal, the principal for second year is equal to, ये आपका आ जाएगा amount for first year, first year ये आपको कितना गिवन है रुपीज़ फोर फाइव डबल जीरो। अब देखिए यहाँ पे हम इंटरेस्ट देखेंगे, ये आपका हो जाएगा now interest obtained, interest obtained in second year on this sum, ये आपका क्या आएगा, जो आपका रुपीज़ फाइव वन सेवन फाइव है इसमें से आप माइनस करा देंगे प्रिंसिपल अमाउंट फोर फाइव डबल जीरो, ये आपका कितना आ जाएगा रुपीज़ सिक्स सेवन फाइव, ये आपका हो जाएगा। एंड यहाँ पे हम जानते हैं इंटरेस्ट इज इक्वल टू ये आपका होता है पी आर टी अपॉन हंड्रेड, जहाँ पे आपका क्या होता है पी हमारा क्या होता है प्रिंसिपल होता है, प्रिंसिपल अमाउंट, एंड आर हमारा यहाँ पे क्या होता है रेट होता है, एंड टी हमारा यहाँ पे क्या होता है टाइम। अब देखें यहाँ पे फॉर्मूला हमारे पास है तो आई यहाँ पे कितना हो जाएगा, आई आपका है सिक्स सेवन फाइव एंड प्रिंसिपल आपका यहाँ पे है फोर फाइव डबल जीरो एंड आर हमें यहाँ पे फाइंड करना है, टाइम आपका वन ईयर का है एंड हंड्रेड आपका ही हो जाएगा क्योंकि टाइम आपका वन ईयर है ना यहाँ पे। तो ये आपका देखिए क्या होगा, डबल जीरो से आपकी डबल जीरो कट जाएगी, देन ये आपका हो जाएगा six seven five upon forty five is equal to R, and यहाँ पे आप इसको डिवाइड कराएंगे देन ये आपका आ जाएगा fifteen percent is equal to R. तो रेट आपका कितना निकल के आएगा यहाँ पे फिफ्टीन परसेंट हो जाएगा। हेंस आंसर यहाँ पे आपका आ जाएगा rate of Interest for second year is 15%. I hope you understood the explanation. Thank you.